Chennai Super Kings एक ऐसी team जिसके प्लेयर्स और फैंस दोनों ही आग उगलते हैं, लेकिन कैप्टन उतने ही कूल माइंडेड और काम। हेलो दोस्तों, मैं हूं मयंक और आज हम आपके लिए करने वाले हैं हमारे Studio Adda यूट्यूब चैनल के स्पेशल प्रोग्राम Cricket Adda पर Chennai Super Kings the defending champions of IPL का team preview. तो सबसे पहले तो बात करेंगे Chennai Super Kings के पिछले कुछ सालों के परफॉर्मेंसेस के बारे में। Chennai Super Kings 2020 से लेकर 2024 तक अभी तक दो आईपीएल टाइटल जीत चुकी हैं और इस सीजन की शुरुआत भी ऐसा लग रहा है कि बहुत ही धमाकेदार अंदाज में करने वाली हैं। 2020 में ये team सेकेंड लास्ट फिनिश करी थी और उसके बाद 2021 में एक बहुत ही शानदार कमबैक में आईपीएल की चैंपियंस बनी थी, लेकिन फिर से 2022 में पासा पलटा था और ये फिर से सेकेंड लास्ट फिनिश किए थे और उसके बाद 2023 में दोबारा चैंपियन बनकर इस team ने सबको दिखा दिया था कि they are the comeback kings. और अगर हम बात करें इस बार के उनके प्लेयर्स के बारे में और जिस तरह से उन्होंने ऑक्शन में किन किन प्लेयर्स को खरीदा, तो ऑक्शन तो भाई Chennai Super Kings का ऐसा रहा है कि लग रहा है कि ये team बिना मैदान पर उतरे ही सबको हराने वाली है। जी हाँ, वर्ल्ड कप हीरोज न्यूजीलैंड की तरफ से डैरल मिचेल और रचिन रविंद्र दोनों ही प्लेयर्स को खरीद कर इस team ने अपनी कीवियों की संख्या और स्ट्रेंथ दोनों ही बढ़ा दी है। जी हां, पहले से ही इस team में न्यूजीलैंड के बहुत ही नामी गामी खिलाड़ी मिचेल सैंटनर और डेवन कॉनवॉय तो मौजूद थे ही, लेकिन अब डैरल मिचेल और रचिन रविंद्र के आने के बाद इस team को हम न्यूजीलैंड सुपर किंग्स भी बुला सकते हैं। वहीं बात करें अगर बाकी खिलाड़ियों की, तो शार्दुल ठाकुर जो इस team के साथ पहले भी जुड़े हुए थे और इस team के साथ आईपीएल भी जीत चुके हैं, उन्हें भी इस team ने 4 करोड़ रुपए में खरीद लिया है। और इस team ने इस साल आईपीएल ऑक्शन में डैरल मिचेल पर 14 करोड़ की बोली लगाकर तीसरा सबसे महंगा खिलाड़ी अपने नाम किया है इस आईपीएल में। और साथ ही साथ रचिन रविंद्र को भी 1.80 करोड़ में खरीदकर न्यूजीलैंड वाली संख्या तो उन्होंने बढ़ाई ही है। और चलिए अब बात करते हैं कि इस team में कौन से ऐसे प्लेयर्स हैं जिन पर नजर रहेगी और कौन से ऐसे प्लेयर्स हैं जो कमाल दिखा सकते हैं। तो अगर बात करें बल्लेबाजी की, तो ऋतुराज गायकवाड़ ने पिछले 3 सीजन्स में बहुत ही कमाल का परफॉर्मेंस दिया है। 2021 में ऑरेंज कैप विनर भी थे, जहां इन्होंने 16 इनिंग्स में 672 रन बनाए थे और पिछले साल भी 590 रन बनाकर ये सेकंड हाईएस्ट स्कोरर थे Chennai Super Kings के लिए। वहीं अगर बात करें इनके ओपनिंग पार्टनर डेवन कॉनवॉय की, तो उन्होंने भी बहुत ही शानदार प्रदर्शन दिखाया है Chennai Super Kings के लिए। अगर बात करें सबसे इंपॉर्टेंट खिलाड़ी की इस team में, तो वो तो मैं महेंद्र सिंह धोनी को भी नहीं मानता हूं, क्योंकि वो तो भाई कैप्टन कूल है ही, वो तो विकेट के पीछे से अपना जलवा दिखाएंगे ही। लेकिन एक ऐसा खिलाड़ी जिसने तीनों ही डिपार्टमेंट में अपना धावा बोला है, और वो है रविंद्र जडेजा।
जी हां, चाहे बल्लेबाजी हो, चाहे गेंदबाजी हो या हो फील्डिंग, रविंद्र जडेजा ने तीनों ही डिपार्टमेंट में बहुत ही शानदार प्रदर्शन दिखाया है चेन्नई सुपर किंग्स के लिए और टीम इंडिया के लिए भी। आप सभी को याद ही होगा कि 2023 के आईपीएल फाइनल में भी गुजरात टाइटंस के खिलाफ आखिरी के दो गेंदों पर बाउंड्री लगाकर रविंद्र जडेजा ने मैच को चेन्नई सुपर किंग्स के नाम किया था और पांचवी बार आईपीएल का खिताब जितवाया था। चेन्नई सुपर किंग्स के मोस्ट वैल्यूएबल एसेट है रविंद्र जडेजा और उनके ऑलराउंड एबिलिटीज की तो पूरी दुनिया दीवानी है। इसके अलावा भी कुछ ऐसे खिलाड़ी हैं जिन पर बहुत पैनी नजर रहेगी, जैसे कि अरवल्ली अवनीश, जो कि इस बार अंडर 19 में भी खेल चुके हैं, अंडर 19 वर्ल्ड कप में भारत के लिए। और इसके अलावा कुछ ऐसे नए खिलाड़ी भी हैं जिन पर बहुत ही महंगी बोली लगाई है चेन्नई सुपर किंग्स ने, जैसे कि समीर रिजवी, जो कि एक बल्लेबाज हैं और उन पर 8.4 करोड़ रुपए खर्च किए चेन्नई सुपर किंग्स ने। आपको बता दूं कि समीर रिजवी एक वो खिलाड़ी हैं जिन्होंने अभी हाल ही में यूपी टी ट्वेंटी लीग में सबसे तेज शतक बनाया था। तो ये है चेन्नई सुपर किंग्स का पूरा का पूरा टीम रिव्यू और मुझे तो लगता है इस बार भी ये टीम बहुत ही कमाल का प्रदर्शन करने वाली है। एंड ऑब्वियसली चेपॉक का मैदान होगा जहां पर पूरी की पूरी येलो आर्मी मौजूद होगी चेन्नई सुपर किंग्स को सपोर्ट करने के लिए। तो आप भी अगर चेन्नई सुपर किंग्स के सपोर्टर हैं या फिर किसी भी टीम के सपोर्टर हैं तो हमें कमेंट्स में जरूर बताइए कि आपकी टीम कौन सी है और आप किस टीम को इस बार सपोर्ट करने वाले हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, क्योंकि हम ऐसे ही आपके लिए लेटेस्ट स्पोर्ट्स अपडेट्स और आईपीएल से जुड़ी खबरें लाते रहेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद।